चलिए आपका एक concept test करते हैं, आपको इस question में C4H8O2 molecular formula के सारे functional isomers ड्रॉ करने हैं, तो वीडियो को यहाँ पर pause करिए और एक मिनट का समय लेकर compound के functional isomers को बनाईए, चलिए देखते हैं कि इसका solution क्या होता है, आप अगर compound का molecular formula देखेंगे, तो यह CnH2O2 type का है, जो की acid और esters के लिए होता है, तो अगर हम इस molecular formula का acid बनाते हैं, तो वो होगा CS3, CS2, CS2, COOH, जो की एक carboxylic acid होगा, वही अगर हम इसका दूसरा structure बनाएं, तो वो हमें कुछ यह मिलेगा, CS3, CS2, COO, CS3, जो की एक ester होगा, इस molecular formula से हमें यह दो functional isomers मिलते हैं, जिसमें एक carboxylic acid है, और दूसरा ester है, I hope आप इस problem को समझ गये होंगे,